दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए की हिंदी से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि नई शिक्षा नीति पे आधारित तो हैं ही साथ साथ में सेमेस्टर प्रणाली पर भी आधारित है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि इस बार नई शिक्षा नीति के हिसाब से इस बार सेमेस्टर एग्जाम होने हैं तो उसमें जो प्रश्न आएँगे वो आएँगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएँगे, यानी कि क्वेश्चन होगा और उसके आप लोगों को उत्तर पुस्तिका में उसका आंसर लिखना होगा। इस प्रकार का इस बार एग्जाम का पैटर्न होने वाला, तो उसी पे आधारित सारे क्वेश्चन और आंसर वीडियो को पूरा देखेंगे तो गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आपको इस वीडियो से जो मैं क्वेश्चन आंसर बताऊँगा काफ़ी मदद मिलेगी इनसे, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे हम आज की पहली, पहले क्वेश्चन की ओर। हालांकि 18 नंबर से हम स्टार्ट करेंगे। इससे पहले कि मैंने पिछली वीडियो में क्वेश्चन और आंसर बता रखे, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो चैनल पे जा के देख सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट और एकदम टॉप लेवल के क्वेश्चन होते हैं वही मैं फिल्टर करके छाँट छाँट के आप तक प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप लोग को ध्यान देना है, निर्गुण काव्य धारा की चार विशेषताएं बताइए। तो ये पहला क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये एग्जाम में कई बार पिछले सालों में कई बार रिपीटेड भी क्वेश्चन है। तो आप लोगों को अगर क्वेश्चन आ जाए आपके एग्जाम में तो इसका आंसर इस प्रकार लिखना है। लिखना है कि निर्गुण भक्ति धारा की निम्न विशेषताएं हैं जो कि निम्नवत हैं। तो आप लोग को चार लिखनी है, नंबर एक डालेंगे या फिर आप लोग नंबर एक यानी कि नंबर एक एक करके आप लोग कॉमा करके मत लिखिएगा, नंबर डाल के लिखिएगा, ठीक है। पहला इसमें लिख देना है कि ईश्वर के प्रति प्रेम भाव की भक्ति करना, यानी कि निर्गुण काव्य धारा की जो पहली विशेषताएं लिखनी है, ईश्वर के प्रति प्रेम भाव की भक्ति करना, भक्ति करना। दूसरा है शरीर तथा आत्मा की शुद्धि हेतु योग साधना में संलग्न होना, ठीक है। शरीर तथा आत्मा, ध्यान दीजिएगा, शरीर तथा आत्मा की शुद्धि के हेतु योग साधना में संलग्न होना। ओके, नेक्स्ट है तीन नंबर विशेषता जो है वो पढ़ना है, आप लिखना है कि अद्वैत दर्शन के आधार पर सभी मनुष्यों और प्राणियों को ईश्वर में समझते हुए उनमें किसी प्रकार का भेदभाव न करना, ठीक है। तो ये रहा तीसरा विशेषता। नेक्स्ट है घूम घूम कर जनसाधारण की भाषा में उपदेश देना। तो ये रही चार निर्गुण काव्य धारा की विशेषताएं जो कि आप लोगों को याद कर लेनी है या अपनी भाषा में आप कह सकते हैं रट लेनी है। एक से दो बार जरूर वीडियो को जरूर देखेंगे, कम से कम दो से तीन बार, तभी आप लोगों को सारे क्वेश्चन और आंसर समझ में आएंगे, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है। तो दो तीन से तीन बार कम से कम देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है और आंसर क्या लिखना है आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में हम बढ़ेंगे। लिखा है कि भ्रमर, ठीक है, भ्रमर गीत से क्या तात्पर्य है, उदाहरण सहित बताइए अथवा भ्रमर गीत का अर्थ बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भ्रमर गीत से संबंधित आपके एग्जाम में जो हिंदी का पेपर होगा आप सेमेस्टर वाला, उसमें हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आएगा ही आएगा, ठीक है।
तो आप लोगों को आंसर में लिख देना है कि कृष्ण भक्त कवियों ने भ्रमर को संबोधित करके जो पद या गीत लिखे हैं उन्हें भ्रमर गीत कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, कृष्ण भक्त कवियों ने भ्रमर को संबोधित करते हुए, ध्यान दीजिएगा, कृष्ण भक्त कवियों ने भ्रमर को संबोधित करते हुए जो पद या गीत लिखे हैं उन्हें भ्रमर गीत कहते हैं। ओके, नेक्स्ट इसी में पॉइंट है, लिखा इसका आधार श्री मद भागवत, ठीक है, इसका आधार श्रीमद् भागवत है। श्री कृष्ण और उनके मित्र उद्धव के वर्ण, ठीक है, श्यामल वर्ण, ठीक है, श्यामल वर्ण का ही एक भ्रमण नहीं, गोपिया, ठीक है, गोपिकाओं के इर्द गिर्द, ठीक है, इर्द गिर्द दिखाई दिया, वरना उन गोपिकाओं, ठीक है, गोपिकाओं को अपने हार्दिक भावों को व्यक्त करने का असर मिल गया। इसकी विषय वस्तु को तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला है भ्रमर का आगमन, दूसरा है उद्धव गोपी संवाद, और तीसरा जो है वो आप लोगों को मिल जाएगा निर्गुण, ठीक है, निर्गुण पर सगुण की विजय अर्थात शाम पर भक्त की विजय। तो ये रहा भ्रमर गीत का अर्थ और इसके जो विषय वस्तु थे जिनको तीन भागों में बांटा गया था, तो आप लोगों को मैंने ये तीन भी बता दिए, तो ये जरूर लिख दीजिएगा, का, खा, ठीक है, और गा, या फिर आप लोग पॉइंट वाइज करके एक दो तीन या लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा भ्रमर गीत का मतलब और उसके उदाहरण सहित आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दो से तीन बार देखेंगे तो गारंटी के सकता हूँ आसानी से समझ में आएगा, एक बार में नहीं आएगा, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। आप लोग वीडियो देख रहे हैं, मैं समझा रहा हूँ, नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। कुछ पॉइंट आ सकता है, कुछ, ठीक है, सौ में से पंद्रह बीस इतना ही आएगा, लेकिन आप दोबारा वीडियो देखेंगे तो कम से कम आप पचास कवर कर ले जाएँगे। दोबारा देखेंगे तो मैं कह सकता हूँ एट्टी नाइन्टी इतना कवर कर ले जाएँगे आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट है इसी में है क्वेश्चन लिखा है कि प्रमुख सूफी कवियों के नाम लिखिए। तो प्रमुख सूफी कवि कौन कौन से हैं एग्जाम में आ जाए तो आप लोग क्या समझेंगे कि सूफी क्या होता है, तो मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा और बताऊंगा भी, ठीक है। तो लिखना है आप लोगों को, उत्तर में लिखना है कि सूफी कवियों की प्रेम गाथाएं हिंदी जगत की अनुपम देना देन है। ध्यान दीजिएगा, सूफी कवियों की प्रेम गाथाएं हिंदी जगत की अनुपम देन है, उनमें जायसी के पद्मावत का शीर्ष स्थान है। ध्यान दीजिएगा, जिसमें सूफी कवियों की प्रेम गाथाएं हिंदी जगत की अनुपम है, जिसमें से जायसी की पद्मावत का शीर्ष स्थान दिया, यानी कि उच्च स्थान, मुख्य स्थान दिया गया है। लिखा कि जायसी के पूर्व जो प्रेमा, ठीक है, प्रेमाख्यान लिखे हुए पाए जाते हैं, उनमें कुतुबन की, ठीक है, कुतुबन की मृगावती, मंझन की मधुमालती, ठीक है, मुग्धावती और प्रेमावती हैं, ठीक है। जायसी के पश्चात भी प्रेम गाथा परंपरा चलती रही। गाजीपुर निवासी शेख हुसैन के पुत्र उस्मान ने सन 1670 के लगभग चित्रावली, ठीक है, और लिखा चित्रावली के पश्चात नूर मोहम्मद ने सन सत्रह सौ छियानबे में इंद्रावती, ठीक है, इंद्रावती की रचना की। तो ये रहे सूफी, ठीक है, कवि और उनकी जो कुछ रचनाएं और इन्होंने अपने रचनाओं में कैसे क्या लिखा है और उसके बारे में कैसे विस्तार से वर्णन किया, उसके बारे में थोड़ा शॉर्ट इंट्रो यानी कि छोटा शॉर्ट आंसर, ठीक है। ज़्यादा आप लोगों को डिटेल में नहीं लिखना क्योंकि ये क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय या फिर आप कह सकते हैं लघु उत्तरीय बेस का ज़्यादा विस्तृत उत्तरीय और लॉन्ग का नहीं है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में मिल जाएगा आप लोगों को, लिखा अट्ठाईस नंबर, लिखा है तुलसी के काव्य में लोक मंगल की भावना है, ठीक है, तुलसी के काव्य में लोक मंगल की भावना है, स्पष्ट कीजिए। तो चलिए स्पष्ट करते हैं और समझते हैं क्या है। लिखा है कि लोकनायक वही हो सकता है जो समाज के मानव विज्ञान को भली भांति समझ सके। ध्यान दीजिएगा, लोकनायक वही हो सकता है जो समाज के मानव विज्ञान को भली बात समझ सके, वह प्राचीनता का संस्कार कर उसमें अपनी नवीन विचारधारा का मिश्रण कर उसे इस रूप में ढाल देता है जिसमें संपूर्ण समाज का कल्याण होकर उसे संतोष और शांति प्राप्त होती है, ठीक है। और लिखा है कि भौतिक बल के आधार पर कोई व्यक्ति लोक शासक तो हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, भौतिक बल के आधार पे कोई व्यक्ति लोक शासक तो हो सकता है परंतु लोकनायक नहीं। शासक से जनता प्राय भयभीत और दूर रहती है, जबकि लोकनायक, ठीक है, जबकि लोकनायक की श्रद्धा का भजन हो, होती है। ध्यान दीजिएगा, जबकि लोकनायक जनता की श्रद्धा का भजन होती है। शासक का अधिकार केवल तन पर ही रहता है, परंतु लोकनायक का अधिकार तन और मन दोनों पर रहता है। इसी से इसका भाव अधिक अस्थायी, दृढ़ और स्नेहसिक ठीक होता है। लोकनायक स्वयं त्याग कर समाज की श्रद्धा, प्रेम और सम्मान प्राप्त करता है। तो ये रहा, ठीक है, जो कि तुलसीदास के काव्य में जो लोक मंगल की भावना थी वो कैसी थी, उसके बारे में इसका स्पष्टीकरण, ठीक है। तो आप लोगों को I hope कुछ ना कुछ समझ में आएगा। तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ, दो तीन बार देखेंगे तो पूरा समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिखा है कि तुलसी की भक्ति भावना का परिचय दीजिए। तो तुलसीदास जी की जो भक्ति भावना थी वो कैसी थी, उसके बारे में इनका थोड़ा परिचय या फिर जानकारी दीजिए। चलिए देखते हैं। आंसर में लिखा है कि भक्ति रस का, भक्ति रस का पूर्ण परिपाक जैसे तुलसीदास में देखा जाता है वैसे अन्यत्र, ठीक है, अप्रप्याय है, ठीक है, अप्रप्याय है। भक्त में प्रेम के अतिरिक्त आलंबन के महत्व व अपने दैन्य का अनुभव परमावश्यक अंग है। तुलसी के हृदय पटल में मानव विज्ञान से इन दोनों अनुभवों के ऐसे निर्मल शब्द स्रोत निकले हैं जिसमें अवगाहन, ठीक है, अवगाहन करने में मन की मैल करती है एवं शुष्क पवित्र प्रफुल्लत, ठीक है, प्रफुल्लता होती है, शुष्क पवित्र प्रफुल्लता आती है। तुलसी की भक्ति भावना में सर्वप्रथम बात यह है कि उसमें अवलंबन, ठीक है, अवलंबन के महत्व का प्रतिपादन करते हुए उसे अनंत सौंदर्य, शक्ति एवं शील का समन्वित रूप बताया गया है। जो तुलसीदास कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, इन्होंने पंक्ति लिखी है, लिखा है कि शील निधान सुजान शिरोमणि शरणागत प्रिय प्रणत पालो को सरमथ, ठीक है, को समर्थ सर्वज्ञ सकल प्रभु से स्नेह मानस मारुल। तो इन्होंने ये एक पंक्ति लिखी है, ठीक है, और इनकी जो भक्ति भावना थी वो इसी से आ, समझ में आती है कि इनकी जो भक्ति भावना थी वो बिल्कुल कैसी थी, सौंदर्य थी, शक्ति थी, उसमें शील और समन्वित रूप आदि सब उसमें प्रतिपादित, यानी कि आज सभी चीज़ें उनकी भक्त भावना में संलग्न या सम, उससे जुड़ी थी या उसमें थी, ठीक है। तो कुल मिला के तुलसीदास की जो भाग भक्ति भावना थी उसका ये शॉर्ट परिचय है। हालांकि ये लघुत्तरीय बेस का क्वेश्चन है तो आंसर आप लोगों को ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस थोड़े ही वर्ड में लिख देना जिससे आप लोगों को पूरे मार्क्स मिल सके, ठीक है। तो I hope आप सभी को ये जो दो तीन चार पाँच जो मैंने टॉप लेवल के पांच क्वेश्चन और आंसर बताए पूरी तरह समझ में आए होंगे। एक दो बार तीन बार देखेंगे पूरी तरह समझ में आ जाएंगे। और आपको इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा इस, या इससे रिलेटेड देखने को मिलेगा, ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ। वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। कौन सब्जेक्ट मॉडल पेपर चाहिए, कौन से यूनिवर्सिटी के आप हैं, कमेंट सेक्शन में आप अपनी क्वेश्चन और कुछ भी पूछ सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उससे भी ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन और अपडेट मिलते रहेंगे। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ या फिर नेक्स्ट क्लास के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।